नमस्कार, स्वागत है आपका प्रोफ़ेशनल एस्ट्रोलॉजी पर। मैं यश राज तिवारी आज आप सभी के सम्मुख उपस्थित हुआ हूं अप्रैल 2024 के मासिक राशिफल को लेकर। इस राशिफल के कार्यक्रम में हम चर्चा करने जा रहे हैं आपके स्वास्थ्य के विषय में, आपकी शिक्षा, आपके प्रेम, आपके मैरिड लाइफ, आपके करियर के विषय में और साथ ही साथ जिन ग्रहों का गोचर परिवर्तन इस मंथ होने जा रहा है उन ग्रहों का गोचर आपको क्या लाभ और क्या हानि देने जा रहा है, इस विषय में भी चर्चा इस राशिफल के कार्यक्रम में आज होगी। साथ ही साथ क्या उपाय आपको करने चाहिए वो भी इस वीडियो के अंत में बताए गए हैं, जिससे आप अपने इस माह को और श्रेष्ठ बना सकें और जो परेशानियां हैं उनको कम कर सकें। अतः इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा ताकि आप भली भांति ग्रह के गोचर को और उपायों को अच्छे से समझ सकें। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि इस मंथ में किन ग्रहों का गोचर परिवर्तित होने जा रहा है। तो सूर्य का गोचर मेष राशि में होगा 13 अप्रैल 2024 के बाद से, यानी सूर्य मीन राशि को छोड़कर के मेष राशि में प्रवेश करेंगे थर्टीन्थ ऑफ अप्रैल 2024 के दिन। साथ ही साथ मंगल मीन राशि में प्रवेश करेंगे कुंभ राशि को छोड़कर के 23 अप्रैल 2024 के दिन। बुध ग्रह 9 अप्रैल 2024 को मीन राशि में ही वक्री होने जा रहे हैं। साथ ही साथ शुक्र मीन राशि में प्रवेश करेंगे 31 मार्च 2024 को और मेष में प्रवेश करेंगे 25 अप्रैल 2024 के दिन। जैसा कि आप सभी दर्शक जानते हैं, ये जो राशिफल का कार्यक्रम है ये मैं आपको आपकी चंद्र राशि के आधार पर बता रहा हूं, अर्थात आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में स्थित है वही आपकी चंद्र राशि है और उसी राशि के आधार पर आप इस राशिफल को देख सकते हैं। जैसा कि आप सभी दर्शक ये भी जानते हैं कि जो राशिफल का कार्यक्रम होता है गोचर पर आधारित होता है। यदि आप अपनी जन्म कुंडली का सूक्ष्म विश्लेषण कराना चाहते हैं तो आप इस वीडियो में जो नंबर फ्लैश हो रहा है उन पर व्हाट्सएप या कॉल के माध्यम से संपर्क करके हमारा पर्सनल अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं, जहां पर आपकी जन्म कुंडली पर चर्चा व्यक्तिगत रूप से हो जाएगी। यदि आप इस कार्यक्रम को देखते हैं और इस कार्यक्रम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। यदि इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर करें ताकि और भी लोगों का लाभ हो और उसका माध्यम आप बने। अब हम चर्चा प्रारंभ करते हैं। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है अप्रैल 2024 का ये मंथ। तो वृश्चिक राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो राशिपति बनते हैं मंगल और वह चतुर्थ भाव में गोचर कर रहे हैं। कुछ पॉजिटिव पॉइंट भी हैं, जैसे सुखों में वृद्धि होने वाली है। यदि आप किसी प्रॉपर्टी को लेना चाह रहे थे तो वो प्रॉपर्टी को ले सकते हैं। किसी ज़मीन को लेकर के कोई विवाद आपका फंसा हुआ था तो वो सॉल्व होता हुआ दिखाई दे रहा है। कोई ज़मीन यदि आप खरीदना चाह रहे थे तो उसके लिए भी अच्छा समय दिखाई दे रहा है, परंतु चित्त की अशांति, मानसिक अशांति आपको देखने में मिलेगी। सीने में जलन की शिकायत, हार्ट से संबंधित यदि आपको कुछ परेशानी थी तो आपको सावधान रहना चाहिए। हार्ट से संबंधित हेल्थ इश्यूज आपको देखने में मिल सकते हैं।
आपके माता के स्वास्थ्य में कहीं ना कहीं परेशानी आएगी और अगर माता के स्वास्थ्य में थोड़ी बहुत भी दिक्कत आपको देखने में मिलती है तो शीघ्र ही उनको डॉक्टर के पास में ले जाएं। ये करना आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि माता के स्वास्थ्य में कहीं ना कहीं इस मंथ में परेशानियां आती हुई दिखाई दे रही हैं। आपको भी चित्त की अशांति, मानसिक अशांति रहेगी, उसके लिए मैं आपको कुछ उपाय बताऊंगा, उन उपायों को आप अवश्य कर लीजिएगा। बाकी स्वास्थ्य के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके स्पेसिफिक स्वास्थ्य को तो मैंने बताया, फिर भी खान पान पर यदि आप नियंत्रण रखते हैं, यदि आपकी दिनचर्या नियमित होती है और खान पान आपका अच्छा होता है तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं तो पेट से संबंधित परेशानियां आपको देखने में मिल सकती हैं। बुध भी वक्री होने वाले हैं, इस लग्न में कारक नहीं होते हैं। धनागमन के लिए तो ठीक है, इनकम में जो हो सकता है कि आपकी ऋण में जाए या जो आप ई एम आईज अगर आपके ऊपर लोन है तो उसमें जाए, और अगर लोन नहीं है तो धन आपके पास संचित ना हो, इस बात की संभावनाएं बनती है, लेकिन धन का आगमन मैं आपकी कुंडली में देखता हूँ। परंतु बुध वक्री होंगे तो त्वचाजन्य रोग, त्वचा से संबंधित परेशानियां आपको देखने में मिल सकती हैं, जिसका आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है। और कुछ भी अगर स्किन में लगता है तो जाकर के अपने स्किन स्पेशलिस्ट से एक बार अवश्य मिल लीजिएगा। शिक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो पंचम में राहु है, पंचम पति षष्ठ में है और सूर्य भी पंचम भाव में है। अगर सरकारी नौकरी के लिए प्रयासरत थे या किसी भी तरह के कॉम्पिटिटिव एग्जाम को आपने दिया था उसके लिए तो ठीक है, और थर्टीन अप्रैल के बाद में सूर्य जब षष्ठ भाव में गोचर करेंगे तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम को क्लियर करने के लिए बहुत अच्छा समय आपके लिए रहेगा, परंतु कहीं ना कहीं कंसंट्रेशन में और एग्जामिनेशन हॉल में जाकर के परफॉर्म करने में परेशानियां आपको देखने में मिल सकती हैं। लेकिन मुझे लगता है कि वो कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी आपको। उसके पीछे रीज़न है कि पंचम भाव में शुक्र उच्च राशि में गोचर कर रहे हैं, बारहवें का स्वामी पांचवें में आकर के बैठा है, तो दिमाग में, शिक्षा में जब आप बुद्धि में आपकी गति आ जाएगी, तो बुद्धि में जब गति आएगी तो बुद्धि तेज चलेगी, दिमाग तेज चलेगा, तो आप नई चीज़ों को जल्दी ही ग्रेस्प कर लेंगे। तो शिक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं अच्छा समझता हूँ, थोड़ा सा कंसंट्रेशन में दिक्कतें हैं, उसके लिए उपाय कर लीजिएगा तो उसमें उस प्रॉब्लम में कमी आ जाएगी। बाकी अगर देखा जाए तो प्रेम संबंधों के दृष्टिकोण से तो प्रेम का कारक शुक्र पंचम भाव में राहु के साथ में है और प्रेम भाव का स्वामी षष्ठ भाव में शनि के साथ में बैठा है और चतुर्थ भाव जहां से छल कपट धोखे का विचार किया जाता है वहां मंगल शनि की युति है। तो प्रेम संबंधों के पॉइंट ऑफ व्यू से समय अच्छा नहीं है। हो सकता है कि किसी तरह का धोखा आपको मिले, तो बहुत ज़्यादा संवेदनशील होने से बचिए और आंखों को खुला रख करके ही रिलेशनशिप में रहिए। पहली चीज़, अपने पार्टनर से बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस आप इस मंथ में ना करें तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। परंतु फिर भी शुक्र पंचम भाव में उच्च राशि में बैठे हुए हैं तो पत्नी का सहयोग मिलता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। अगर आप मैरिड हैं तो दाम्पत्य जीवन में मुझे कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं दिखाई पड़ती। पत्नी के स्वास्थ्य में परेशानियां हो सकती हैं, लेकिन फिर भी पत्नी का सहयोग, पत्नी का सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। संतान को लेकर के भी कुछ चिंता हो सकती है, लेकिन संतान के जीवन में भी, संतान की लाइफ में भी ग्रोथ मिलने वाली है अप्रैल 2024 के मंथ में। तो ओवरऑल ठीक है। बस रिलेशनशिप के पॉइंट ऑफ व्यू से वृश्चिक राशि के जातकों के लिए समय अच्छा नहीं है, इसके लिए भी मैं एक उपाय आपको बता दूंगा, उसको कर लीजिएगा। बाकी करियर के पॉइंट ऑफ व्यू से समय बहुत अच्छा है। दशम भाव पर लग्नेश और शनि दोनों की दृष्टि पड़ रही है, काफी प्लस, बड़ा प्लस पॉइंट है। और सूर्य जो है वो दशमपति होकर के षष्ठ भाव में उच्च राशि में गोचर करेंगे, तो ये समय भी आपके लिए काफी अच्छा रहेगा। स्पेशली थर्टीन्थ ऑफ अप्रैल के बाद में करियर के दृष्टिकोण से समय आपके लिए अच्छा है। नई अपॉर्चुनिटीज आपको मिल सकती हैं। सरकारी नौकरी में अगर आप हैं तो वहां पर ग्रोथ, प्रमोशन, इंक्रीमेंट होने की संभावनाएं बनती हैं। अगर आपके शत्रु थे तो शत्रु हंता योग भी बन जाएगा, तो करियर के दृष्टिकोण से बहुत अच्छा समय है। यदि बॉस के साथ में संबंध इत्यादि खराब हो रहे थे तो उनको अच्छा करने का प्रयास आप इस मंथ में कर सकते हैं, जाकर के उनसे बातचीत करेंगे तो मेनली थर्टीन अप्रैल के बाद में तो बहुत हद तक आपकी परेशानी का समाधान आपको देखने में मिल जाएगा। कुछ उपाय करिए, सूर्य भगवान की अत्यधिक आराधना करिए, सूर्य को जल दीजिए, संभव हो तो नित्य सूर्याष्टकम का आपको पाठ करना चाहिए। दो उपाय मैंने आपको बताया, हनुमान जी की अत्यधिक आराधना, संभव हो तो मंगलवार के दिन और शनिवार के दिन हनुमान जी के मंदिर में जाकर के वहीं बैठ करके हनुमान चालीसा का पाठ करना, हनुमान जी की तीन परिक्रमा करना और नित्य घर में भी बैठ करके हनुमान चालीसा का पाठ करना आपके लिए अच्छा रहेगा। साथ ही साथ जीवन साथी की भावनाओं का सम्मान करिए, वाणी की कड़वाहट से बचें तो वो आपके लिए अच्छा होगा, क्योंकि वाणी की कड़वाहट भी देखने में साफ समझ में आ रही है इन प्लेनेटरी पोजीशंस के अकॉर्डिंग। और शुक्रवार वाले दिन आप पत्नी के साथ में हो सके तो, और अगर आप मैरिड नहीं हैं तो आप अपने प्रेमी के साथ में भी देवी मंदिर में जाकर के दर्शन करें, वहां पर कुछ वक्त बिताते हैं तो वो उपाय करना भी आपके लिए अच्छा मैं समझता हूं। तो प्रिय दर्शकों, ये था वृश्चिक राशि के जातकों के लिए अप्रैल 2024 का राशिफल। आशा करता हूं कि वृश्चिक राशि के जातक मेरे द्वारा बताए गए इस राशिफल के कार्यक्रम से संतुष्ट होंगे। यदि आप इस कार्यक्रम को देखते हैं और इस कार्यक्रम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। यदि इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर करें ताकि उनका भी लाभ हो और उसका माध्यम आप बने। आज के इस कार्यक्रम में बस इतना ही रखते हैं। नमस्कार।